आज का हमारा टॉपिक है चतुर्भुज और फिर उसके बाद में हम देखेंगे chaturbhujon ke prkar. तो पहले देख लेते हैं कि चतुर्भुज कहते किसे हैं। चार भुजाओं से घिरी हुई बंद समतल आकृति चतुर्भुज कहलाती है। चार भुजाओं की आकृति, जैसे ये मैं एक आकृति बना रहा हूं, ये है एक चतुर्भुज, ये भी क्या है, एक चतुर्भुज। इस प्रकार की कोई भी आकृति है वो चतुर्भुज कहलाती है। अब अगर आकृति बंद नहीं है तो वो चतुर्भुज नहीं कहलाएगी। जैसे ये आकृति, यह एक चतुर्भुज नहीं है, इसमें चार भुजाएं हैं लेकिन यह आकृति बंद नहीं है। और देखिए ये, इसमें देखिए ये एक भुजा है, ये दूसरी भुजा है, ये तीसरी भुजा है, लेकिन तीसरी भुजा भुजा नहीं है, एक सीधी रेखा नहीं है, वो एक वक्र सा बना हुआ है। तो ऐसी आकृति भी चतुर्भुज नहीं होती है। तो chaturbhujon ke prkar देखिए। अब चतुर्भुज सामान्यतया छह प्रकार के होते हैं। समान्तर चतुर्भुज जिसे इंग्लिश में पैरेललोग्राम कहते हैं, आयत यानी कि रेक्टेंगल, सम चतुर्भुज यानी कि रोम्बस, वर्ग यानी कि स्क्वायर, समलम्ब चतुर्भुज यानी कि ट्रेपेजियम और पतंग यानी कि काइट। ये छह प्रकार के त्रिभुज होते हैं। तो इनके नाम देखने के बाद हमें यह देखना है कि ये किस प्रकार के दिखाई देते हैं और इनकी डेफिनेशन यानी कि परिभाषाएं क्या हैं। तो उसके लिए हम आगे बढ़ते हैं। इसका जो सबसे पहला जो चतुर्भुज का प्रकार हमने देखा वह था समान्तर चतुर्भुज। समान्तर चतुर्भुज, समान्तर चतुर्भुज किसे कहते हैं? देखिए समान्तर चतुर्भुज ज्यादातर इस प्रकार के दिखाई देते हैं। या वैसे तो बहुत प्रकार के होते हैं, आगे हम आयत देखेंगे, वह भी समान्तर चतुर्भुज होता है, वर्ग, वर्ग भी एक समान्तर चतुर्भुज होता है। लेकिन इन चतुर्भुजों के आपस के संबंध के बारे में और इन चतुर्भुजों के गुणों के बारे में हम अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक हम सिर्फ परिभाषाएं पढ़ेंगे। अब देखिए इसकी परिभाषा क्या है। ऐसा चतुर्भुज जिसकी आमने सामने की भुजाएं, सम्मुख भुजाएं जो ऑपोजिट साइड्स हैं, वो समांतर रेखाएं हों, यानी यह रेखा और इसके सामने की यह रेखा, ये दोनों क्या हैं, समांतर रेखाएं, यानी इन दोनों को दोनों दिशाओं में आगे की तरफ बढ़ाने पर ये एक दूसरे को कभी भी नहीं काटती। इसी प्रकार इसकी जो दूसरी साइड्स हैं ये भी इस प्रकार होती हैं कि ये आगे बढ़ाने पर एक दूसरे को कभी भी नहीं काटें। तो ऐसी रेखाएं कहलाती हैं समांतर रेखाएं। तो जो समांतर चतुर्भुज है आपका, उसकी आमने सामने की भुजाएं क्या होती हैं, समांतर होती हैं। यह है परिभाषा। तो परिभाषा हम किस प्रकार से लिखेंगे? ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं, सम, पूरी परिभाषा आप लिख लेना, ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं समांतर हों। सम्मुख भुजाओं के दोनों जोड़े, ये समांतर है इसके और ये समांतर है इसके। तो इस प्रकार से आमने सामने की भुजाओं के जो दोनों जोड़े हैं, युग्म हैं, वह समांतर हों, वह कहलाता है समांतर चतुर्भुज। अब इसके जो गुण हैं वो किसी और वीडियो में हम देखेंगे, क्योंकि वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। इसमें हम सामान्य जानकारी देखेंगे चतुर्भुजों के बारे में। इसके बाद में दूसरा जो चतुर्भुज हमने देखा वो है आयत, रेक्टेंगल। ऐसी आकृतियां। यह क्या है? एक आयत है। आयत में आमने सामने की भुजाएं समान होती हैं। आमने सामने की भुजाएं समान होती हैं। जैसे यह भुजा यदि 6 सेंटीमीटर की है तो इसके सामने वाली भुजा भी 6 सेंटीमीटर की होगी। यह भुजा 4 सेंटीमीटर की है तो इसके सामने वाली भुजा भी 4 सेंटीमीटर की होगी। इसके अलावा इसके जो चारों कोण हैं, चारों कोण यह 90 डिग्री के होते हैं। चारों कोण इसके क्या होते हैं? 90 डिग्री के होते हैं। तो ऐसी आकृति जिसकी सम्मुख भुजाएं समान हो, यानी कि आमने सामने की भुजाएं समान हो और प्रत्येक कोण 90 डिग्री हो, आयत कहलाता है। तो आयत की परिभाषा क्या लिखेंगे आप? ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं समान हो, वह कोण 90 डिग्री के हो, उसे हम कहते हैं आयत। तो हमने दो चतुर्भुज पढ़ लिए। अब हम पढ़ेंगे तीसरा चतुर्भुज, सम चतुर्भुज। अभी तक तो आमने सामने की भुजाएं समान आई हैं। अब देखिए सम चतुर्भुज की आकृति बना रहा हूं मैं। ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं समान हो सम चतुर्भुज कहलाता है। इसकी ये भुजा यदि 4 सेंटीमीटर की है तो यह भी 4 सेंटीमीटर की होगी, यह भी 4 सेंटीमीटर की होगी, यह भी 4 सेंटीमीटर होगी। तो ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं समान लंबाई की हो वह सम चतुर्भुज कहलाता है। चौथा हमारा जो चतुर्भुज था वह था वर्ग। वर्ग, वर्गाकार आकृति कैसी होती है, चित्र देख लेते हैं।
इस प्रकार की ऐसी आकृति जिसकी चारों भुजाएं समान हो, साथ ही साथ उसके सभी कोण 90 डिग्री के हों। ये भुजाएं समान हैं, ये मान लीजिए यदि ये 5 सेंटीमीटर की है तो यह भी 5 सेंटीमीटर की, यह भी 5 सेंटीमीटर की और यह भी 5 सेंटीमीटर की। इसके अलावा इसके जो सारे कोण हैं वो 90 डिग्री के होंगे। 90 डिग्री, यह भी 90 डिग्री, यह भी 90 डिग्री, यह भी 90 डिग्री। ऐसा चतुर्भुज जिसकी सभी भुजाएं समान हो, वह कोण 90 डिग्री के हो, वह कहलाता है वर्ग। इन चतुर्भुजों के सभी गुणों की हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। अब आगे नंबर 5 पे, 5 नंबर पे है हमारा ट्रेपेजियम, समलंब चतुर्भुज। समलंब चतुर्भुज किसे कहते हैं? आकृति देख लीजिए पहले, इस प्रकार का ऐसा चतुर्भुज। इसमें आपको देख रहा हो, दिख रहा होगा कि यह भुजा, यह और यह भुजा समांतर है इस प्रकार से, यानी ये एक दूसरे को कभी नहीं काटेंगे यदि हम इनको दोनों दिशाओं में बढ़ाते हैं तो। लेकिन इनकी जो दूसरी भुजाएं हैं वो इस प्रकार से हैं और ये आगे बढ़ाने पर एक दूसरे को काट देंगी। तो ऐसा चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाओं का एक युग्म यानी एक जोड़ा समांतर हो, वह समलंब चतुर्भुज कहलाता है। ऐसा चतुर्भुज जिसकी शॉर्ट में लिख रहा हूं मैं, सम्मुख यानी कि आमने सामने की भुजाओं का एक युग्म समांतर हो, वह समलंब चतुर्भुज कहलाता है। जैसे इसमें ये जो युग्म है यह पेयर समांतर है। अब अंतिम बचता है पतंग। पतंग, पतंग की आकृति देखिए आप। पतंग में हमेशा क्या होता है, यह पतंग है। पतंग में हमेशा क्या होता है कि ऊपर की जो दो भुजाएं हैं वह समान होती हैं और नीचे की जो दो भुजाएं हैं वह समान होती हैं, यानी पास-पास की भुजाओं के दो जोड़े समान लंबाई के होते हैं। जैसे इसमें यह और यह भुजाएं समान हैं और यह दोनों भुजाएं समान हैं। पास-पास की आसन्न भुजाओं के दो जोड़े समान हैं, यानी इसमें पास-पास की भुजाएं समान हैं, वह आकृति पतंग कहलाती है। तो उम्मीद करता हूं कि आप चतुर्भुजों के प्रकार के बारे में अच्छे से समझ गए होंगे। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.